हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक इंपॉर्टेंट एल्गी पॉलीसाइफोनिया के बारे में बात कर रहे हैं। क्या है पॉलीसाइफोनिया, उसकी क्या वेजिटेटिव स्ट्रक्चर होती है, थैलस की संरचना क्या है, कैसे वो लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पॉलीसाइफोनिया की सिस्टमेटिक पोजीशन या वो किस कैटेगरी में वर्गीकृत किया जाता है, उसके बारे में हम वर्गीकृत स्थान देखेंगे। पॉलीसाइफोनिया पॉलीसाइफोनिया की क्लास क्या होगी? रोडोफाइसी, यानी जिसमें कौन आएगा? रेड एल्गी। ठीक है, ऑर्डर होगा सिरामियल्स, फैमिली होगी रोडोमेलिएसी और सब फैमिली होगी पॉलीसाइफोनिएसी, और इसका मेंबर होगा पॉलीसाइफोनिया। ठीक है, ये है इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन। अब आप देखें अकरेंसेस, यानी पॉलीसाइफोनिया कहाँ पाया जाता है। पॉलीसाइफोनिया एक्सक्लूसिवली मैराइन है, यानी इसकी सभी जातियाँ समुद्र में पाई जाती है। लगभग 150 जातियाँ हैं जो मोस्टली कहाँ हैं, सारी की सारी समुद्र में है। या तो वो फ्री फ्लॉट करती हैं, समुद्र के अंदर सतह से चिपकी होती है, या किसी दूसरे एल्गी पर एपिफिटिक रूप में उपस्थित होती है। एपिफाइट का मतलब क्या होता है कि कोई ये एक एल्गी है, इसके ऊपर चिपकी हुई है, तो एपिफिटिक रूप में मिलेगी, या क्या मिलेंगे, ये समुद्र की कहीं सतह होगी वहाँ पर चिपका हुआ मिलेगा। ठीक है। <clears throat> अब अगर हम इसकी प्रकृति या हैबिट की बात करें, यानी थैलस की स्ट्रक्चर की बात करें, तो पूरा एक तंतुनुमा थैलस है जिसके अंदर एक ये आप देख रहे हो मेन एक्सिस होगा। ये देखिए, ये इसका मेन एक्सिस है जिस पर दो तरह की शाखाएं होंगी। ये अनलिमिटेड ग्रोथ वाली शाखाएं हैं, ये देखिए, ये देखिए, इन पर फिर ये लिमिटेड ग्रोथ वाली शॉर्ट शाखाएं हैं, ये देखिए। यानी कि मेन एक्सिस है जिस पर दो प्रकार की शाखाएं हैं। ये आप देख रहे हैं अनलिमिटेड ग्रोथ वाली शाखा और जिनकी लिमिटेड ग्रोथ होती है वो वाली शाखाएं हैं। तो आप देखें थैलस के अंदर <clears throat> संरचना क्या होगा। ये भूरे बैंगनी रंग व लाल रंग के सघन गुच्छों में पाए जाने वाले ब्रांच्ड और फिलामेंटस एल्गी है। आप देख रहे हो ब्रांच आपको दिखाई दे रही है और तंतुनुमा ये शैवाल हैं।
ठीक है, यानी एक दूसरे में पूरी तरह से ये कैसे उलझे हुए होते हैं, तो तंतुनुमा शैवाल होगी। अब थैलस की हम बात करें, इसका नाम ही आप देख रहे हो पॉलीसाइफोनिया है, तो इसमें क्या होंगे, पॉलीसाइफन होंगे, यानी बहुत सारे केंद्रीय तंतु होते हैं इसके अंदर। इस तरह से, इस तरह से बहुत सारे केंद्रीय तंतु होंगे, मल्टी एक्सियल होंगे, ये थैलस होगा जो इसका। तो इसके हम एक एक फिलामेंट की संरचना की बात करेंगे। ये एक तंतु आप देख रहे हो इसका, ठीक है, इसमें क्या आपको दिखाई दे रहा है, इसके फिलामेंटस स्ट्रक्चर जो है उसके बारे में बात करूं तो पॉलीसाइफोनिया में दो तरह के तंतु मिलते हैं। एक तो होता है प्रोस्ट्रेट सिस्टम और एक होता है इरेक्ट सिस्टम। इरेक्ट सिस्टम क्या होगा, जो ऊपर होगा, और जो भूमि में या सतह पर चिपका होगा वो होगा कौन सा, इसका प्रोस्ट्रेट लेटा हुआ सिस्टम होगा, और जो एयर में होगा वो होगा इरेक्ट सिस्टम। अब जो भूमि पर लेटा हुआ सिस्टम है, यहाँ से क्या निकलेंगे, राइजोइड्स निकलेंगे जो सरफेस पे अटैच रहेंगे। ये राइजोइड्स देखिए एक कोशिका यूनिसेलुलर हैं, ब्रांच्ड हैं और इनके टिप पर अटैचमेंट डिस्क है जिसकी वजह से ये चिपकते हैं। और इरेक्ट सिस्टम <clears throat> ये पूरा इरेक्ट सिस्टम ही है जो प्रोस्टेट सिस्टम से डेवलप होगा इससे, ठीक है। तो दो तरह के सिस्टम आपने देखे, लेटा हुआ जो तंत्र है इसका जो ज़मीन की सतह से चिपका होगा वो क्या होगा, प्रोस्ट्रेट सिस्टम, और जो ऊपर होगा वो होगा इरेक्ट सिस्टम। अब आप देखो इनको, फिलामेंटस स्ट्रक्चर है। पॉलीसाइफोनिया एक हेट्रोट्राइकस एल्गी है। ऐसे एल्गी जिनमें दो तरह के सिस्टम होते हैं उन एल्गियों को हम क्या बोलेंगे, हेट्रोट्राइकस। <clears throat> आपने देखा एक तो था प्रोस्टेट और एक है इरेक्ट, इसलिए इसको हमने क्या बोल दिया, विषम शाखित शैवाल, जिसमें प्रोस्टेट और एरियल सिस्टम में विभेदित है ये। अब प्रोस्टेट सिस्टम में क्या है, ये भूमि पर चिपका होता है, मैंने अभी आपको बताया, जिससे अनेक राइजोइड्स निकलते हैं। राइजोइड्स एक कोशिकीय यूनिसेलुलर होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं और अटैचमेंट डिस्क की सहायता से सतह पर चिपके होते हैं। तो ये क्लियर हुआ आपको इसका थैलस का संरचना कैसी है। थैलस की संरचना को आप देख सकते हैं जो गुच्छों में है, फिलामेंटस यानी तंतुनुमा संरचना है। दो तरह के तंतु हैं, एक क्या है प्रोस्ट्रेट तंतु है और दूसरा क्या है इरेक्ट तंतु है। <clears throat> फिर आप देखिएगा, ये देखिए एक मैंने ये एक ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन भी आपको दिखाया है। इसमें आप देखिएगा ये होता है एक्चुअल में आप जो देख रहे हो ये है पॉलीसाइफोनिया, जिसमें ये मुख्य अक्ष है और ये इसमें जो ब्रांचेज हैं अनलिमिटेड ग्रोथ वाली है, और इन अनलिमिटेड ग्रोथ वाली ब्रांच पर ये लगे हुए हैं छोटी छोटी ब्रांच जो लिमिटेड ग्रोथ वाली होती है। इसको आप फिर यहाँ देख सकते हो, ये देखिएगा, ये छोटी लिमिटेड ग्रोथ वाली ब्रांच है जिस पर ये देखिए स्पर्मेटेंजिया डेवलप हो रहे हैं, कार्पोगोनिया डेवलप हो रहे हैं, और ये मेन शाखाएं हैं। आप देख सकते हो, ये देखिए कार्पोस्पोरोफाइट डेवलप हो रखा है यहाँ पर। ये आप देखें, इसमें कार्पोस्पोरोफाइट डेवलप हो गया है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। ये देखो, मैंने कहा प्रोस्टेट सिस्टम से अनेक एरियल सिस्टम उत्पन्न होते हैं जो वायवीय तंत्र बनाते हैं। इसमें दो प्रकार की शाखाएं हैं, एक तो मुख्य अक्ष या लॉन्ग लेटरल ब्रांचेस यानी दीर्घ शाखाएं जिनके बारे में मैंने अभी बात की थी, और कुछ शॉर्ट ब्रांचेस या ट्राइकोब्लास्ट या लघु शाखाएं होती हैं। ये लघु शाखाएं क्या होती है कि लंबी नहीं होती है, बट इन पे सेक्स ऑर्गन विकसित होते हैं। ठीक है, पॉलीसाइफोनिया के सेक्स ऑर्गन जैसे कि male sex organ spermatangium develop होगा और फीमेल सेक्स ऑर्गन कार्पोगोनियम विकसित होगा, वो सब इन्हीं पर विकसित होंगे शॉर्ट शाखाओं पर। अब मैं स्ट्रक्चर बता देता हूँ। जो लॉन्ग लेटरल ब्रांचेज होती है मुख्य अक्ष से शॉर्ट ब्रांच की आधारी कोशिका से विकसित होती है। इसको आप समझिए, जैसे मैंने कहा ये एक मुख्य अक्ष है, इस पर जो शॉर्ट ब्रांच होगी उसके अक्ष से निकलेगी, ये शॉर्ट ब्रांच होगी उसके अक्ष से निकलेगी, कौन सी? लॉन्ग लेटरल ब्रांच, ठीक है, आधारी कोशिका से। अब इनकी संरचना कैसी होगी मुख्य अक्ष की और किसकी? लॉन्ग ब्रांच की। अगर आप देखें संरचना तो इसकी संरचना इस प्रकार से होगी। देखिएगा इसमें क्या है, आप देख रहे हैं <clears throat> कि ये आप देखो, ये पूरा तंतुनुमा संरचना है जिसमें बहुत सारी कोशिकाएं हैं, लंबी लंबी कोशिकाएं जो आपस में पिट कनेक्शन द्वारा जुड़ी हुई हैं। इन चाहे तो ये मेन शाखा हो सकती है या मुख्य अक्ष हो सकता है, जिससे बहुत सारी शॉर्ट शाखाएं निकल रही हैं। ये देखिएगा, ये ब्रांच निकलना स्टार्ट हो रही है। तो इस तरह की संरचनाएं होती है जिसके शीर्षस्थ कोशिकाओं के द्वारा ये लगातार वृद्धि करती रहती है। अब मैं आपको इसका सेक्शन काट के दिखाऊं तो आपको इस तरह दिखाई देती है। इसके सेंटर में आपको सेंट्रल साइफन दिखाई देगा और सेंट्रल साइफन के चारों तरफ आपको पेरीसेंट्रल साइफन दिखाई देंगे और उनके चारों तरफ दिखाई देगी कॉर्टिकल सेल्स। ये देखिए आप, कॉर्टिकल सेल्स हैं, ये सब कॉर्टिकल सेल्स हैं और पीछे और आपको ये कॉर्टिकल सेल्स ही दिखाई देंगी जो आपस में पिट कनेक्शन द्वारा कनेक्टेड रहती हैं। ये मैंने आपको जो मुख्य शाखा है और मेन एक्सिस है उसका सेक्शन आपको काट के दिखाया है। Is it clear? देखिए अब सेल का स्ट्रक्चर, अगर मैं इसकी एक सेल को देखूं तो उसकी संरचना क्या होगी। इसकी एक सेल लंबी बेलनाकार, आप देख रहे हैं इसके अंदर लंबी है, बेलनाकार है, एक केंद्रकीय होती है, लेकिन इसकी कोशिका के चारों तरफ दो भित्ति की वॉल होती है, ये दो वॉल होती है। बाहर वाली होती है वो पैक्टिन की बनी हुई होती है और अंदर वाली होती है वो सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। और इसमें साइटोप्लाज्म होता है और एक केंद्रक होता है, ये साइटोप्लाज्म होता है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि रेड एल्गी में जो रिजर्व फूड होता है, रिजर्व फूड होता है वो फ्लोरिडिन स्टार्च के रूप में पाया जाता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। फ्लोरिडिन स्टार्च इनका रिजर्व फूड होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। फिर देखिएगा पॉलीसाइफोनिया में रिप्रोडक्शन हम की बात करें तो पॉलीसाइफोनिया की लाइफ में तीन रूप पाए जाते हैं, <clears throat> तीन भिन्न प्रकार के थैलस पाए जाते हैं, तीन रूपों में ये उपस्थित होता है पॉलीसाइफोनिया। मैंने अभी जो आपको पढ़ाया है वो है गैमेटोफाइट यानी युग्मकोद्भिद। युग्मकोद्भिद में क्या होता है, जो एन नंबर क्रोमोसोम होता है यानी हैप्लॉइड होता है ये, और इसके ऊपर ही डेवलप होते हैं सेक्स ऑर्गन। जो मेल सेक्स ऑर्गन होता है उसको बोलते हैं स्पर्मेटेंजिया और फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है उसको बोलते हैं कार्पोगोनिया, ठीक है। तो एक रूप क्या है पॉलीसाइफोनिया का, युग्मकोद्भिद, जो इसमें क्या होगा, सेक्स ऑर्गन विकसित होंगे। मेल सेक्स ऑर्गन होगा, नर होगा वो स्पर्मेटेंजिया होगा और फीमेल होगा स्पर्मेटोगोनिया, ठीक है। अब आप देखें दूसरा रूप क्या होगा इसके थैलस का, कार्पोस्पोरोफाइट, यानी कि जब जाइगोट बनेगा ये टू एन होगा पहली बात तो, और ये अभी मैंने बताया था स्पर्मेटेंजिया और कार्पोगोनिया के फ्यूज होने से जाइगोट बनेगा, तो उस जाइगोट से बनेगा कार्पोस्पोरेंजिया और उनमें विकसित होंगे कार्पोस्पोर, और ये कार्पोस्पोर भी टू एन होंगे। और ये क्या करेंगे, पूरी तरह से किस पे निर्भर होगा ये, गैमेटोफाइट पर, जो इससे पहले वाला रूप था उसके ऊपर रहेगा ये। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, देखिएगा, मैंने अभी आपको एक डायग्राम में दिखाया था, ये देखिएगा। पहले तो आप ये देख लें, सेक्स ऑर्गन है ये, ये क्या है, स्पर्मेटेंजिया है, ऐसे ही कार्पोगोनिया विकसित होगी। तो ये जो पूरा बना है ये है कार्पोस्पोरोफाइट। क्या है ये, कार्पोस्पोरोफाइट, जो किस पर निर्भर है, इस गैमेटोफाइट पर, ठीक है, गैमेटोफाइट पर निर्भर होगा कार्पोस्पोरोफाइट। अब कार्पोस्पोरोफाइट पे क्या बनेंगे, कार्पोस्पोरोफाइट फिर बनेंगे हमारे जो टेट्रास्पोर कार्पोस्पोरोफाइट से जो कार्पोस्पोर बने उनके जर्मिनेशन से क्या बनेगा, उनके जर्मिनेशन से टेट्रास्पोरोफाइट बनेगा। ये देखो, two N develop from the germination of the carpospore. Sex organ इन पे नहीं डेवलप होंगे, किसी भी प्रकार का कोई सेक्स ऑर्गन इन पे डेवलप नहीं होंगे। इन पे बनेगी टेट्रास्पोरेंजिया, और टेट्रास्पोरेंजिया में जब मियोसिस होगा, कौन सा विभाजन होगा, मियोसिस होगा, तो उनमें बनेंगे टेट्रास्पोर, ठीक है, जो नॉन मोटाइल होंगे। और अब ये टेट्रास्पोर जब जर्मिनेट करेंगे तो बनेगा गैमेटोफाइट, जो शुरू वाली फेज होगी। तो इस तरह से इसमें तीन प्रकार के थैलस पाए जाते हैं। पहला थैलस होता है वो होता है गैमेटोफाइट, जिस पर सेक्स ऑर्गन डेवलप होते हैं। दूसरा होता है कार्पोस्पोरोफाइट, जो टू एन होता है और उससे टेट्रास्पोर बनते हैं, और टेट्रास्पोर के जर्मिनेशन से टेट्रास्पोरोफाइट बनते हैं। और टेट्रास्पोरोफाइट में टेट्रास्पोरेंजिया विकसित होती है और टेट्रास्पोरेंजिया से टेट्रास्पोर मियोसिस द्वारा बनते हैं और टेट्रास्पोरों के जर्मिनेशन से पहली फेज यानी गैमेटोफाइट बनती है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you.